तो दोस्तों आज 26 मार्च 2024 बात करेंगे इस वीडियो पे पावर सेक्टर की दो दिग्गज कंपनी की शेयर्स के बारे में। एक हो गया आपका एनटीपीसी लिमिटेड, दूसरा हो गया आपका same to same PSU sector से ही एनएचपीसी लिमिटेड, जहां पे एनएचपीसी की शेयर आज क्लोजिंग दिया 85.75 रुपीस पे, लगभग 0.82% तेजी के साथ। वहीं अगर हम बात करें एनटीपीसी की शेयर क्लोजिंग दिया 329.70 रुपीस पे, लगभग 1.52% तेजी के साथ। तो देखिए दो तीन इंपॉर्टेंट अपडेट्स है। सबसे पहले देखिए कॉमन अपडेट्स है, उसके बाद एक इंडिविजुअल अपडेट है एनएचपीसी के ऊपर। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको कॉमन अपडेट के ऊपर लेके चलता हूं और उसके साथ साथ ये दोनों ही कंपनी के शेयर में आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है उसके बारे में भी थोड़ा डिटेल में चर्चा करेंगे। और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा प्लीज वीडियो को बिना स्किप के पूरा अंत तक जरूर देखना। तो दोस्तों जैसे कि आपको मालूम होगा साल में दो बार इंडेक्स के अंदर रेजिक होता है। इसका मतलब जो खराब परफॉर्म करने वाला शेयर को हटा दिया जाता है और कोई अच्छी कंपनी इंक्लूड किया जाता है। इस बार भी दोस्तों ऐसा होगा और इस बार देखिए निफ्टी फिफ्टी में होगा, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी में होगा, ऐसे जितने भी इंडेक्स है दोस्तों वहां पे दोस्तों आपको ये रिजिक देखने को मिलेगा। तो आप देखिए न्यूज़ की headline, NSE rejig 94 million dollar cumulative passive inflow seen in NTPC और टू अदर्स पीएसयू stock से नुभामा। आइए अब देख लेते हैं ये कब होगा और कितना यहाँ पे इंक्रीज होगा इनफ्लो। तो अब देखिए यह है न्यूज़ की main body. State run NTPC, NHPC और एनएलसी इंडिया, ये दोस्तों वही कंपनी है जो कि हाल फिलहाल में हमने देखा था, ओएफएस लॉन्च हुआ था, है ना। Will see their weight go up to Nifty CPSE following a semi annual rejig in the index effective from Thursday, मतलब 28 तारीख, आज हो गया आपका 26 तारीख, कल 27, परसों 28, तो मतलब 28 तारीख दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट होने जा रहा है क्योंकि इसका जो वेट है जब वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। कितना इनफ्लो होगा? 94 मिलियन डॉलर। अब देखिए जिनको नहीं मालूम इनफ्लो मतलब कि इनफ्लो मतलब पैसा आना, आउटफ्लो मतलब पैसा जाना। अब यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे आया है ब्रोकरेज द्वारा नुभामा, इनके अकॉर्डिंग जो एनटीपीसी को सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा, कितना इंक्रीज होगा पहले आप देख लीजिए। वेटेज जो एनटीपीसी का पहले था 17.9%, वो इंक्रीज होके देखिए 20% हो जाएगा। सेम चीज़ अगर हम बात करें एनएचपीसी 4.2% से बढ़ के 4.6% की वेटेज में पहुंच जाएगा। सेम चीज़ अगर हम बात करें एनएलसी इंडिया 0.9% से बढ़ के 1.2% पे पहुंच जाएगा। मैं आपको एक बार पूरा लिस्ट दिखाना चाहता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए कि कौन सी शेयर में जो वेटेज है वो इंक्रीज होगा और कौन सी शेयर में वेटेज जो है वो डिक्रीज होगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे पहला वाला नाम है एनटीपीसी, पहले ये देखिए ओल्ड वेट जो कि 17.90, अभी देखिए बढ़ के 20 हो जाएगा। ये कब से होगा? ये दोस्तों 28 तारीख से लागू हो जाएगा। ध्यान से सुनना, 28 तारीख से लागू हो जाएगा, अभी तक नहीं हुआ, ठीक है। और इसमें कितना इनफ्लो होगा? 71 मिलियन डॉलर का दोस्तों इनफ्लो होगा, मतलब पैसा आएगा। एनएचपीसी देखिए दूसरे पोजीशन पे है, पहले कितना था 4.20%, अभी कितना हो जाएगा 4.60%। अब देखिए आपको देख के लगता है कि बहुत ही मतलब ये तो zero point something, but actual में अगर देखा जाए बहुत अच्छा है। 13 मिलियन डॉलर का दोस्तों इनफ्लो आएगा तो मतलब बहुत बड़ी बात है। उसके बाद बात करें देखिए एनएलसी इंडिया, यहाँ पे भी आप देख सकते हो वेटेज इंक्रीज होगा, बट ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट शेयर है जिसका वेटेज जो है डिक्रीज होगा, यहाँ पे गिरावट होगा, मतलब जो वेटेज पहले था वो कम होगा। जैसे कि O N G C 18.50 से गिर के देखिए 17.60। उसके बाद देखिए कोल इंडिया, इसका भी वेटेज यहाँ पे डिक्रीज होगा 17.80 से डिक्रीज होके 16.90। बेल की बात करें, यहाँ पे भी आप देख सकते हो थोड़ा बहुत माइनर हमें चेंजेस देखने को मिलेगा, 12.80 से डिक्रीज होके 12.20। ऑयल की बात करें, मतलब आपकी, अ, जो ऑयल इंडियन यहाँ पे 3.80 से गिर के 3.60 कर दिया जाएगा। पावर ग्रिड की बात करें 20.10 से 20 हो जाएगा। एसजेवीएन की बात करें 1.60 से ड्रॉप होके 1.50 हो जाएगा। एनबीसीसी की बात करें सेम रहेगा। कोचिन शिपयार्ड की बात करें ऑलमोस्ट सिमिलर रहेगा, या बोल सकते हो मिनिमम चेंजेस देखने को मिलेगा। तो बेसिकली जो पहले वाला तीन कंपनी है यानी एनटीपीसी, एनएचपीसी और एनएलसी, इसमें दोस्तों हमें पैसिव इनफ्लो देखने को मिल सकता है क्योंकि वेटेज जो है इसका बढ़ जाएगा। तो कहीं ना कहीं देखा जाए बहुत अच्छी अपडेट है और I think कि 28 तारीख से पहले आपको इसका इंपैक्ट या आप बोल सकते हो कि थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट आपको देखने को मिलेगा ये सारे शेयर के अंदर। तो देखिए इसके ऊपर बेस करके एक एनालिस्ट ने इसको कवर किया जिसका नाम है चॉइस ब्रोकिंग। इनके अकॉर्डिंग देखिए आज की डेट में शेयर हमने देखा कि लगभग 86, 85 के आसपास जो कि शेयर ट्रेड करे, कंसोलिडेट कराए। ये देखिए this breakout suggest potential further upward movement, the projected price target to set 97 rupees. तो इनके अकॉर्डिंग देखिए लगभग सतानबे रुपए के आसपास शेयर अगर ब्रेकआउट दे दिया, मतलब आज की डेट में जहाँ पे बार बार रेजिस्टेंस मिल रहा था ऑलमोस्ट 87 के आसपास, तो लगभग 97 रुपीज़ तक दोस्तों पहुंच सकता है। अब देखिए जैसे कि आपको मालूम है, चाहे एनटीपीसी की बात करें या एनएचपीसी की बात करें या यहाँ पे कोई भी पावर सेक्टर को उठा लीजिए, चाहे टाटा पावर हो, आपकी अदानी पावर हो, ये कहीं ना कहीं पावर जनरेशन के साथ साथ पावर सप्लाई कंपनी है। और अभी जो एक बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट निकल के आया, जैसे कि आप देख सकते हो आपकी वेदर एनालिस्ट द्वारा, कि इंडिया में इस बार बहुत ज़बरदस्त गर्मी पड़ेगा। ये देखिए India to see more heat wave days, warmer summer this year. This year मतलब अभी, मतलब कैलेंडर ईयर 2024 में बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ेगा। अब देखिए ज़्यादा गर्मी मतलब ज़्यादा एसी, पंखा, फ्रिज, कूलर, इसका यूजेस बढ़ेगा। जैसे जैसे यूजेस बढ़ेगा ऑटोमेटिकली जो बिजली है या इलेक्ट्रिसिटी को लोड बढ़ेगा। जैसे ही लोड बढ़ेगा डिमांड बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगा तो सप्लाई ज़्यादा करना पड़ेगा। तो कहीं ना कहीं अगर देखा जाए इसका फ़ायदा सीधा सीधा ये सारे कंपनी पूरा उठाएगा, क्योंकि हाल फिलहाल में हमने न्यूज़ भी देखा बहुत सारे कंपनी अपना जो यूनिट है, यूनिट पर कॉस्ट, मतलब जो इलेक्ट्रिसिटी का यूनिट पर कॉस्ट वो थोड़ा बहुत इंक्रीज भी कर दिया। तो मतलब एक तो मार्जिन इंक्रीज होगा, उसके साथ साथ सप्लाई बढ़ने के कारण जो सेल्स है वो भी और बढ़, बढ़ जाएगा यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे मैं जिस वजह से बोलूँगा कि ये न्यूज़ भी दोस्तों बहुत ही शानदार है, खास करके लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए। और आज की रेट पे बात करें, मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ जैसे कि एनएचपीसी की शेयर में भी बहुत अच्छा वॉल्यूम था, लगभग पाँच करोड़ के ऊपर शेयर ट्रेड हुआ। उसके साथ साथ डिलीवरी का जो परसेंटेज है वहाँ पे भी काफ़ी अच्छा चेंजेस या इंक्रीज देखने को मिला, लगभग 29.07% की आज डिलीवरेबल परसेंटेज देखने को मिला। At the same time NTPC की बात करें, एक करोड़ से ज़्यादा शेयर ट्रेड हुआ, जिसमें डिलीवरी देखने को मिला ऑलमोस्ट 57.32% के आसपास। तो मतलब एक मैसिव डिलीवरी आज चाहे एनटीपीसी की बात करें या एनएचपीसी की बात करें, शेयर में दोस्तों आज हमें देखने को मिला। आइए सारे न्यूज़ तो हमने कवर कर लिया, अब बात करेंगे आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है ये दोनों कंपनी की शेयर में। तो चलिए मैं आपको सीधा टेक्निकल चार्ट पैटर्न पर लेकर चलता हूं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपके सामने ओपन कर लिया एनटीपीसी की लास्ट तीन महीने की कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न। शुरुआत करेंगे एनालिसिस, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक करना और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना इस टाइप की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हर रोज पाने के लिए। और आप सभी को रिक्वेस्ट करूंगा कि देखिए आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा जिसमें हम मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट कवर करेंगे, उसको मिस मत करना, तो प्लीज चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना। ओके, तो एनटीपीसी की बात करें, शेयर का आरएस इंडेक्स तो ऑब्वियसली न्यूट्रल जोन पे है, जो कि आज से लगभग कुछ हफ्ता पहले शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच किया था लगभग 370 के अराउंड। उसके बाद एकदम से गिरावट, बाजार में PSU sector, mid cap, small cap sector में मैसिव आउटफ्लो या गिरावट देखने को मिला था। उसके बाद देखिए लास्ट दो तीन दिन से शेयर में थोड़ा थोड़ा करके रिकवरी देखने को मिला। अभी की बात करें एनटीपीसी की शेयर होल्डर के लिए जो क्रूशियल लेवल है वह तीन सौ चौंतीस पैंतीस के आसपास। तो ऐसे में अगर हम बात करें इन्वेस्ट करना तो देखिए दो इंपॉर्टेंट लेवल्स है, मतलब ऊपर की तरफ नीचे की तरफ। नीचे की तरफ अगर आप देखा कि शेयर मूव किया थोड़ा बहुत कमजोरी के साथ, तो उस केस में आपका जो बाइंग लेवल होगा 320, और ऊपर की तरफ जो आपका बाइंग लेवल होगा इसका जो रेड कलर का लाइन यानी अराउंड 335 प्लस जब शेयर पहुंच के स्टेबल हो जाएगा तब। अब आपके दिमाग में जरूर आया होगा कि इसके पीछे क्या लॉजिक है सर। इसके पीछे लॉजिक यही है, ये जो सारे इंडिकेटर्स है ना, ये सारे इंडिकेटर्स कहीं ना कहीं सपोर्ट भी देता है, रेजिस्टेंस भी देते हैं। जैसे कि हाल फिलहाल मैंने देखा शेयर जो है, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे आपको समझ आ जाएगा। ये, ये जो 20 डेज़ की ये है ना, वन डे की कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न पे, यहाँ पे देखिए रेजिस्टेंस कहाँ पे है, आगे 335 पे। तो ये लेवल अगर ब्रेक करने में सक्सेसफुल रहा तो उस केस में एक अच्छा मूव होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एंट्री पॉइंट और दूसरा एंट्री पॉइंट हाल फिलहाल में हमने देखा शेयर में जब करेक्शन हुआ था लगातार, तो शेयर देखिए कहीं ना कहीं 320 के अराउंड एक बेस बना चुका है। उसके बाद ही देखिए इसमें बाउंस बैक देखने को मिला, ठीक है। तो जिस वजह से लोअर साइड में 320 एक अच्छा एंट्री पॉइंट आपके लिए बन सकता है। At the same time NHPC की बात करें, ये शेयर भी देखिए लास्ट कुछ वही डेढ़ महीने के आसपास बहुत हद तक यहाँ पे गिरावट हो चुका है। शेयर देखते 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 कहाँ से कहाँ पहुंच गया, 115 का शेयर बीच में तो 70 के आसपास मिल रहा था, बट लास्ट दो तीन दिन पे अच्छी बात है कि शेयर में लगातार रिकवरी। बट आज की डेट पे ना शेयर में कोई बहुत बड़ा रेंज देखने को नहीं मिला, मतलब आज रेंज बहुत ही नैरो था, चाहे अपर की बात करें या लोअर की बात करें। जैसे कि आप देख सकते हो नीचे भी बहुत नीचे नहीं आया, अपर की बात करें यहाँ पे, तो जिस वजह से देखिए मैं बार बार बोलता हूँ कि ये जो इंडिकेटर्स है ना, इसका यूजेस सीख लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए ये जो ये देखिए ट्वेंटी डेज़ की मैं मैं आपको जितना जूम हो सके कर दिया, ठीक है। इसका नंबर निकल कर है अप्रॉक्सीमेटली 86 टू 87। तो इमीडिएट अगर हम बात करें जो हर्डल है या रेजिस्टेंस है वो यही लेवल पे है। ये लेवल अगर ब्रेक कर लिया आराम से दोस्तों इसमें बाई कर सकते हो। इन केस अगर नीचे यहाँ पे सेंटीमेंट चेंज होकर गिरावट हुआ तो उस केस में आपका बाइंग लेवल सीधा सीधा 80 पहुंच जाएगा। होपफुली दोस्तों क्लियर हो चुका है कि कौन से लेवल पे बाई करना चाहिए। बाकी मैं बोलूँगा देखिए दोनों ही बड़े कंपनी है तो यहाँ पे हर बार मत करना, अगर आपको इन्वेस्ट करना है तो पेशेंसफुली मिनिमम आपको पाँच साल तो देना पड़ेगा। मैं आपको लिख के देता हूँ फाइव ईयर्स मिनिमम आपको देना पड़ेगा, तभी मैं बोलूँगा इसमें इन्वेस्ट करें। बाकी देखिए अच्छी कंपनी है, डिविडेंड अच्छा पे करता है, खास करके सरकारी कंपनी होने का ये सबसे बड़ा एडवांटेज है, ठीक है। बाकी दोस्तों वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।